Hello friends, let's see कि आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज क्या हैं। क्या है आपके पार्टनर की currentenergy? गाइज, आपके पार्टनर ना बहुत बहुत समझदार, बहुत इंटेलिजेंट पर्सन है, बहुत इंटेलिजेंट पर्सन है और उनका दिमाग ना बहुत ज़्यादा चलता है। और आपको लेके ना ही feel like you are the love of their life. और उनको ना ये भी लगता है कि आप उनकी लाइफ में एक लक के साथ साथ एक डिविनिटी भी लेके आते हैं और फाइनेंशियली भी वो आपको, उनको लगता है कि आपके आने से उनकी लाइफ में किस्मत के दरवाजे चमक गए या किस्मत के दरवाजे खुल गए हैं। और लेकिन for some condition, for सब कंडीशन, सम कंडीशन उन्हें ना अभी कुछ लाइक कहीं वो बंधे हुए हैं और वो आपकी तरफ आने का प्लान कर रहे हैं। Mentally he is planning to coming towards you और वो बहुत जल्दी आपकी तरफ आएंगे क्योंकि या फिर अगर वो आपके साथ हैं, अगर वो आपके साथ हैं तो गाइज ये जो भी आपकी लाइफ में फेज़ आ रहा है ना, ये थोड़ा टेम्प्रेरी फेज़ है, ये टेम्प्रेरी फेज़ है। आप इस फेज़ से मूव ऑन कर जाएंगे और मूव ऑन करके आप अपनी लाइफ में एक नई शुरुआत करेंगे। जो लोग मैरिड हैं और जो लोग अनमैरिड हैं ना गाइस, दो ये आपको मानते हैं that you, you are lucky for them, है ना, दे लव you, आपके साथ उन्हें अच्छा फील होता है। और आपको अच्छी, आप थोड़े शाय नेचर के हो, आप बोल नहीं पाते, लेकिन वो बहुत स्मार्ट, बहुत क्लेवर हैं और वो बहुत इंटेलिजेंटली चीज़ों को देखते हैं। उनके आसपास के लोग जो भी हैं वो भी बहुत इंटेलिजेंट हैं। They are planning to do something in their love life, in their romantic life, और वो कहीं ना कहीं अपनी नई शुरुआत कर रहे हैं जो आपके साथ नहीं है। कहीं ना कहीं या तो वो कुछ ऑप्शंस देख रहे हैं या वो आपसे मूव ऑन करने की सोच रहे हैं, बट then कर नहीं पा रहे हैं बिकॉज उन्हें ना वो बातें याद आती हैं जो वो आपके साथ थे। और जैसे मैंने कहा कि ये बहुत इंटेलिजेंट पर्सन है, <coughs> सॉरी गाइस, जैसे मैंने कहा कि ये बहुत इंटेलिजेंट पर्सन है और मुझे ऐसे लग रहा है ना कुछ लोग ये रीडिंग देख सुनते सुनते ही रो पड़े, जो मुझे एकदम एनर्जी फील हुई। बट then गाइस रोने वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है दैट वो भी प्यार करते हैं, आप भी प्यार करते हैं, बट जहाँ से वो देख रहे हैं ना वहाँ से आप दोनों के रिलेशनशिप का कोई फ्यूचर नहीं है।
लेकिन लेकिन फिर भी वो एक बार ज़रूर चाहेंगे आपकी तरफ आना और आएंगे। एट प्रेजेंट भले ही वो कुछ भी देख रहे हो, but with time, with time, वक्त को वक्त दो, कहते हैं ना वक्त को वक्त दो, वो वही वक्त आपसे चाह रहे हैं और विद टाइम वो आपके पास आएंगे, because they know that you are their soul partner. वो आपकी एनर्जीज को समझते हैं, वो जानते हैं इस बात को कि आप हो तो सब कुछ है, आप नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। बहुत सारे प्रपोजल्स को देख के, समझ के, आपको समझ के वो आपके साथ एक नई शुरुआत करेंगे। कब करेंगे ना, जब जिस रिलेशनशिप को अभी वो टटोल रहे हैं ना, जिन लोगों को वो टटोल रहे हैं, जब उन्हें ये बातें समझ आ जाएगी that no, वो चीज़ें उनके लिए नहीं है और जो आप हो ना, आपके बिना शायद वो अपनी लाइफ में कुछ सोच नहीं सकते, आपसे ज़्यादा बढ़ नहीं सकते। लेकिन गाइस इस फेज़ को आने से पहले आप दोनों का ही मन इतना ज़्यादा टूटेगा ना, ना ही सिर्फ आपका, उनका भी इतना ज़्यादा टूटेगा इस रिलेशनशिप में, इतने ज़्यादा अप एंड डाउन्स होने वाले ना। लेकिन एट लास्ट हम ये बोल सकते हैं होगी प्यार की जीत। अगर आपके अंदर उतना क्षमता, धैर्य एंड I would say कि उतना आप सामर्थ्य, स्ट्रेंथ है ना, अगर आपके अंदर, आप इन अप एंड डाउन्स को झेल जाओ तो फिर definitely he will come towards you. They want to be with you, they know you are their luck और वो अपने लक के पास आएंगे और आपकी लाइफ बहुत अच्छी होगी। बट एट प्रेजेंट की मैं बात करूँ तो वो कहीं बंधे हुए हैं, कहीं और को देख रहे हैं कुछ और, और इस रिलेशनशिप में बहुत अप एंड डाउन्स है गाइस। ये भी, ये रीडिंग भी यही दिखा रही है कि बहुत सारे अप एंड डाउन्स है जो आपकी लाइफ, दोनों की लाइफ में ना इंडिविजुअली है। सी आपके पार्ट पे, आपके पार्ट पे आप फिर भी बहुत स्टेबल हो, बट उनके पार्ट पे ना वो जितना अपने आप को इंटेलिजेंट समझ रहे हैं ना, उनकी लाइफ में आपसे ज़्यादा अप एंड डाउन्स है। He will देख, वो जो ऑन एंड ऑफ रिलेशनशिप है ना, इतना कुछ देने के बाद भी वो ऑन एंड ऑफ रिलेशनशिप आपसे ज़्यादा उनको मैटर करेगा, आपसे ज़्यादा उनकी हालत इसमें ख़राब होने वाली है। इसलिए वो हर बार ना कहीं एक नई शुरुआत करेंगे, मूव ऑन कर जाएंगे, एक बहुत अच्छा हैप्पी फेस देखेंगे, फिर यू टर्न लेके आपके पास आएंगे। ये यू टर्न वो लाइफ में बहुत बार लेंगे, क्योंकि सी जहाँ हमें प्यार मिलता है ना, इंसान बार बार वहाँ जाता है। और जहाँ हमें पता होता है ना कि वो पर्सन बहुत इंटेलिजेंट है, वो समझदार है, तो हर बार इंसान उसकी तरफ अपने आप ही पुश होता चला, पुल होता चल, पुल होता चला आता है। और गाइस एक और बात, जो लोग मैरिड हैं और इस रीडिंग को देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपके कंसीव करने के, और ये भी एक रीज़न हो सकता है मैरिड लोगों के लिए जो आपके पर्सन आपके लिए वापस चलते चलते आएंगे। लेकिन आप अपना बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो मुझे दिख रहा है थ्री मंथ तक तो सब सही है, लेकिन एट मंथ में कुछ कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस हैं।
जनरली स्टार्टिंग में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, लेकिन इस इस रीडिंग में मुझे लग रहा है कि जो लोग प्रेग्नेंट हैं उनको एट्थ मंथ में थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस आएंगे, वो अपना ज़रूर ध्यान रखिएगा। मुझे लगा कि ये ये बात मुझे बीच में बता देनी चाहिए जो भी मेरे व्यूवर्स हैं उनके लिए। और गाइज आपके पर्सन बहुत एक्टिव हैं, एक्टिवली सोचते हैं और एक्टिवली आगे बढ़ जाते हैं। जब उन्हें बंधा हुआ फील होता है तो वो किसी और डायरेक्शन में चले जाते हैं। जब वो सोचना शुरू करते हैं, परिस्थितियों को देखते हैं, तो वो आपकी तरफ आने लगते हैं। Basically intelligent and manipulative person है ये। आई होप गाइस आपको इस रीडिंग से कुछ ना कुछ गाइडेंस ज़रूर मिली होगी। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी do like share subscribe. Bye bye, take care, God bless.